कई बर ऐसो था कि माम कुछ यह सड़नी हो जाती है और आइकोनिक डियालोग बन जाता है आइकोनिक फुक्स्टेप बन जाता है अगर आज जूगल पर सर्च करें कि विग बॉस ओड़ी टीप किसने केस के तो आपका नाम आता है जी क्या रगता है कि यह इतना बड़ा इश् तो बिना कॉंट्रवर्सी के मैं खतम करूंगी बड़ जाते जाते भी एक तो होई गई और मुझे जब मैं अंदर थी सच में ऐसा नहीं लगा था कि यह इतना बड़ा मुद्दा है क्योंकि वो एक टास था तीस सेकेंड का टास था उसके बाद बहुत कुछ हो गया रात को उसकी बहुत जादा बाते भी नहीं हुई वो खतम हो गया और मैंने अपना 100% दिया मैं एक टास जीत गई पर जब मैं बहार आए ताम मुझे पता चला यह किस का और जब वीकेंड का वार हुआ जब सर ने इतना कुछ बुला तम मुझे पता चला क्या यह इतना बड़ा यह मुझे भी नहीं पता था जो वीकेंड के वार पर मुझे पता चला भार आई तब पता चला कि इतना कुछ उस पे ट्रेंड हो रहा है बड़ यह भी मुझे पता चला वो हाईस्ट यार्पी मिली यह उस एपिसोड को तो I don't know what to say about that सल्मान साहर में आप सभी की दरफिर माफी मांगी तो ठीक है अभी उन्होंने मांगी है तो हम लोग भी बांगे बड़ मुझे अभी तक इस चीज में कुछ गलत नहीं लगता इसलिए जब सर ने भी मुझे बोला मैंने सिर्फ यही बोला जो मैं बोलूंगी कि यह एक टास था मैंने सिर्फ इससे एजगा सक लिया आज आटस्स में इसको एक सीन जैसालिया में कोस्टार के साथ परफॉर्म कर रहीं उसको उतना ही लिया बस उससे ज़ादा मेरे लिए कुछ मुद्धा नहीं रखता है और उतना ही है मेरे बाद में पिर ऐसब कहा गया कि यूर नॉ वोनों hero heroine के बीच में ऐसा कुछ नहीं एक टास्ट था 30 सेकेंड का टास्स मुझे complete करना था तो मैं जादा अपने ना lips को ना जादा इतना reciprocate नहीं कर रही थी इतना involved नहीं हो रही थी उस चीज में उस वो कुछ तो आप मेरे घर पे थोड़ना मुझे मिल रहे हैं कि मैं आपको प्रॉपर्डी किस करूं हमें टास्क में टास्क जीत रहे हैं उतना ही मैंने किया और इसलिए मैं टास्क जीती